दोस्तों इस दिन आएगा साल की सबसे बड़ी मूवी का सबसे बड़ा टीजर। भाई साहब Kalki 2898 के आ गए हैं तड़कते भड़कते बहुत सारे अपडेट। हेलो गाइस, कैसे हो आप लोग? स्वागत है आपका Kalki 2898 के दोस्तों एक और ज़बरदस्त से एपिसोड में। बेसिकली गाइस यहाँ पे हम लोग इस मूवी से रिलेटेड जितने भी अपडेट्स आए हैं इसी एक वीडियो में दोस्तों आपको लो, आप लोगों को बताएंगे। इवन यहाँ पे बहुत से गाइस खबरें आई हैं, जैसे कि अमिताभ बच्चन ने दोस्तों मूवी के शूटिंग से रिलेटेड गाइस कुछ अपडेट दिए। इवन गाइस यहाँ पे टीजर से रिलेटेड भी कुछ अपडेट्स आ रहे हैं। prabhas एयरपोर्ट में भी दोस्तों दिखे हैं। तो इन सभी चीज़ों के ऊपर बात करेंगे, क्योंकि गाइस देखो ये जो मूवी है अब रिलीज़ होने में अब दो महीना भी नहीं बचा। और गाइस ये जो मूवी है ये एक जगह कह सकते हैं कि दोस्तों धड़ल्ले से टॉप मेरे ख्याल से वन या टू में गाइस वो रैंक कर रही है। अभी किस में है हम लोग देखेंगे। बाकी दोस्तों बुक माई शो का इंटरेस्ट भी दोस्तों इसके रिलीज से इतने समय पहले चेक करेंगे कि आखिर कैसा इंटरेस्ट चल रहा है। तो बहुत इंटरेस्टिंग वीडियो है, लाइक सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि आपको ऐसे ही और वीडियो मिलते रहे। तो करते हैं अपने इस वीडियो को शुरू, let's start. दोस्तों यहाँ पे हम इस मूवी के मेजर अपडेट आपके साथ शेयर करें, उससे पहले हाइप चेक कर लेते हैं कि मूवी का हाइप कैसा है। तो गाइज यहाँ पे अगर हम लोग Kalki के book my show interest check करते हैं तो भाई मामला एक लाख तीस हज़ार के करीब दोस्तों पहुंचता हुआ दिखाई देगा। जी गाइस अभी हुआ नहीं है, लेकिन मे भी शायद जब तक आप लोग वीडियो देख रहे हो तब तक हो जाए। अभी एक सौ अट्ठाईस के है, एक लाख अट्ठाईस हज़ार। तो भाई साहब यहाँ पे book show book my show interest में दोस्तों इस मूवी ने बवाल मचा रखा है। हालांकि दोस्त दोस्तों देखो यार, इतिहास गवाह है, prabhas की जितनी भी मूवी आई है मिलियन तो दोस्तों उन्होंने बुक माई शो में टच किया ही है, चाहे वो आदि पुरुष हो, राधे श्याम हो, इवन हो अभी रिसेंटली रिलीज हुई सलार। तो गाइज यहाँ पे हाइप की कोई कमी नहीं होती। इवन साउथ ही क्या, हिंदी वर्जन में भी गाइज ये मूवी अच्छे कलेक्शन करती है। prabhas की कोई भी मूवी गाइज अगर आप लोग देख लो, अगर हम लोग अदर साउथ के स्टार्स से कंपैरिजन करते हैं तो prabhas भाई साहब मुझे लग रहा है कि दोस्तों किंग है पैन इंडिया के मामले में। सब मूवी उनकी गाइज खतरनाक ओपनिंग लेते हैं। लेकिन अभी गाइज बात करते हैं कि चमत्कार कहाँ हुआ। चमत्कार दोस्तों आईएमडीबी की मोस्ट एंटिसिपेटेड लिस्ट में हुआ, जबकि हमें पता है कि अभी बॉलीवुड की कई नई बड़ी बड़ी मूवी आ रही है, उसके बावजूद भी नंबर दूसरे में, पहले में नहीं, क्योंकि पहले में इस हफ्ते रिलीज़ हो रही रणदीप हुड्डा की स्वतंत्रता वीर सावरकर दोस्तों जो है वो एक में आ रखी है, लगभग इक्कीस दशमलव आठ परसेंट के शायद शायद आपको देखने को मिल रहा होगा। सेकंड में दोस्तों Kalki 2898 जो कि गाइज सेकंड पोजीशन में है। इसका मतलब ये है कि मूवी बहुत ज़्यादा गर्म है। मैंने आपको ये बात कही थी कि यहाँ पे जो मेकर्स हैं उनको इस मूवी का कुछ ना कुछ छुटमुट गाइज अपडेट देते रहना चाहिए। हाँ, खुद ना दें, थर्ड पार्टी कहीं बाहर से इसके अपडेट्स दिलवाएं, इससे मूवी का हाइप बनेगा और कहीं ना कहीं दोस्तों इसमें ये मूवी कामयाब होती हुई दिखाई दे रही है। अगर हम लोग उनकी प्रीवियस मूवी सलार से कंपैरिजन करें तो भाई दो महीने रहता है मूवी को रिलीज़ होने में। इवन दो महीना भी मैंने शायद ज़्यादा ही बोल दिया, लगभग आप लोग कह सकते हो कि आज सोलह तारीख हो गया ना, तो लगभग भी लगभग आप लोग पचास या फिर बावन तिरपन दिन मान सकते हो कि इतना दिन रहता है मूवी को रिलीज़ होने में। और उसके हिसाब से नंबर दूसरे में आउटस्टैंडिंग, और कितने प्रतिशत के साथ ये देखो ट्वेल्व पॉइंट सेवन परसेंट के साथ।
बाकी गाइज उससे पहले रिलीज़ हो रही क्रू और बड़े मियाँ छोटे मियाँ अक्षय कुमार की मूवी नंबर चौथे में है 12% के साथ। तो गाइज यहाँ पे हाइप की कोई कमी नहीं है। अभी मेन मुद्दे पे आ जाते हैं और आपको बताते हैं कि भाई मूवी का अपडेट क्या है। सबसे पहले तो गाइज यहाँ पे अमिताभ बच्चन ने इस मूवी से रिलेटेड गाइज एक ब्लॉग में कुछ लिखा है। अगर तो गाइज मैं उनके वर्ड टू वर्ड बातें सुनाऊं, क्योंकि अमिताभ बच्चन इस मूवी में गाइज अहम किरदार निभा रहे हैं। सबसे बड़ी बात गाइज देखने वाली बात यह है कि ये बंदा इतने उम्र में भी इतनी लेट नाइट शूटिंग कर रहा है और गाइज कह सकते हैं कि इसमें स्टंट भी वो कर रहे हैं। अभी गाइज अगर मैं आपको उनके कुछ वर्ड सुनाऊं तो गाइज उन्होंने अपने ब्लॉग में लिखा, फिर से देर हो गई। अब सुनो, जैसे जैसे Kalki की शूटिंग पूरी हो रही है वैसे वैसे काम से लौटने में देरी हो रही है। ये अमिताभ बच्चन के दोस्तों वर्ड हैं। जैसा कि बताया गया है कि ये फिल्म 9 मई को रिलीज़ होगी, इसीलिए सब कुछ सही और व्यवस्थित करने का आखिरी प्रयास चल रहा है, जिसका मेकर्स ने दर्शकों से वादा किया था। मतलब गाइस यहाँ पे ये कहा जा रहा है कि अमिताभ बच्चन द्वारा कि मूवी की शूटिंग तेजी में हो रही है, बहुत फास्ट, क्योंकि 9 मई को मूवी को रिलीज़ होना है और यहाँ पे मेकर्स देरी नहीं होने देंगे। यानी कि जो प्रॉमिस किया है ये मूवी उसी ही समय पे आएगी, क्योंकि बीच में गाइस कई रूमर्स उठ रहे थे कि Kalki 2898 का 9 मई में रिलीज़ होना लगभग नामुमकिन, क्योंकि ये एक वेरी हैवी वीएफएक्स वाली गाइस मूवी है जिसमें वीएफएक्स का काम अभी बहुत रहता है। पोस्ट प्रोडक्शन तो छोड़ दीजिए, बहुत सी शूटिंग भी रहती है, ऐसा कहा जा रहा है दोस्तों। यहाँ पे अमिताभ बच्चन ने दोस्तों इसका प्रूफ दे दिया है। तो कहीं ना कहीं दोस्तों इस मूवी की काम तेज़ी से चल रही है। अब मूवी तय समय 9 मई को आएगा। मैं गाइस बहुत ज़्यादा एक्साइटेड हूँ, क्योंकि हम मूवी लवर्स कोई मूवी गाइस कह सकते हैं कि लार्जर देन लाइफ कोई बड़े बजट की मूवी देखे नहीं है इस साल। फाइटर को अगर हम लोग छोड़ दें तो कुछ नहीं आया। तो कहीं ना कहीं बड़े मियाँ छोटे मियाँ के बाद दोस्तों यही एक मूवी होगी जो एक इवेंट मूवी साबित हो सकती है, मुझे ऐसा लगता है। तो गाइज यहाँ पे आप लोग कह सकते हो कि ये जो अपडेट है ये prabhas के फैंस को तसल्ली देगा कि हाँ भाई मूवी सही टाइम पे आ रही है और यहाँ पे शूटिंग इसकी चल रही है। बाकी गाइज यहाँ पे अगर हम लोग आपको सबसे मेजर अपडेट दें, और कहीं ना कहीं दोस्तों ये जो अपडेट है ये शायद आप लोगों को मतलब गाइज हिला दे, हिला दे मीन्स यहाँ पे, क्योंकि गाइज देखो यहाँ पे आप कहने की बात यह है कि यार टीज़र का आना ज़रूरी है। मूवी का हाइप बहुत ज़्यादा है, मैंने आपको सब कुछ दिखा दिया, बुक माई शो, IMDb, लेकिन गाइज यहाँ पे अगर टीज़र आ जाए ना, वो टीज़ करके छोड़ दे, फिर मूवी के रिलीज़ होने से 15 दिन 20 दिन पहले अगर आप लोग ट्रेलर लाओ चल जाएगा। फिर सॉन्ग भी आने हैं, कुछ सॉन्ग की शूटिंग चल रही है विदेशों में, आप लोगों को मैंने इसका अपडेट भी दिया था। तो गाइज़ अगर आप लोग यहाँ पे बात करें तो इसके जो गाइज़ पोस्टर का अपडेट आया है अठारह तारीख, अठारह तारीख को पोस्टर आएगा दोस्तों Kalki का। अभी वो पोस्टर इसलिए आएगा क्योंकि उसमें आपको इसके टीज़र के बारे में बताया जाएगा। जी हाँ गाइस, यहाँ पे Kalki 2898 का टीज़र उस पोस्टर में दोस्तों साफ तौर पे मेंशन होगा कि इस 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 टाइम पे आएगा, इस दिन आएगा। तो गाइस अगर हम लोग अभी लेटेस्ट खबरों की माने 21-22 तारीख, ये दो डेट दोस्तों काफ़ी ट्रेंड में चल रहा है। इनसाइडर दोस्तों खबरें दे रहे हैं कि शायद 21 तारीख को दोस्तों आ जाए। हालांकि कुछ रिपोर्ट्स ये भी कह रहे हैं कि 21 तारीख को रात को, यानी कि 22 तारीख लग जाएगा रात को 2 बजे या 3 बजे का इसका ऑफिशियली टीजर आएगा। यानी कि जिस तरीके से इन्होंने ग्लिम्स दिया था Kalki 2898 का, वैसा ही गाइस कुछ होता हुआ दिखाई देगा। मतलब गाइस ये फैश फैंस के पेशन को गाइस चेक करते हैं। हमने देखा कि कैसे prabhas की ही मूवी सलार का जो फर्स्ट टीजर है वो सुबह 5 बजे दिया गया और फिर गाइस Kalki का ग्लिम्स को रात को मेरे ख्याल से 2 बजे दिया गया। तो गाइस यहाँ पे ये अगर एक बार फिर से दोस्तों लाया लाया जाता है टीजर और रात को गाइस अगर मिलियंस पे व्यूज आ जाते हैं तो आप लोग समझ लो कि prabhas मतलब गाइस यहाँ पे असली ट्रू पैन इंडिया स्टार है, जो कि गाइस उनके कलेक्शन बोलते भी हैं। बाकी आपको क्या लगता है कि दोस्तों इसका टीज़र अभी आना मतलब सही रहेगा या फिर यहाँ पे इसको और भी डिले किया जा सकता है? हालांकि फैंस से मैं क्यों पूछ रहा हूँ, उनको तो कल ही ला के दे दो, वही उनके लिए बहुत अच्छी बात हो जाएगी। तो क्या कहना है दोस्तों आपका इसमें बताओ। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, अभी के लिए इतना ही।